एमी सीडा, आमार, एलो, it's all for yesterday. यही फिल्म, ताजी ताजी, फिल्म नहीं, डॉक्युमेंट्री, इनफाक, ताजी ताजी रिलीज हुई है, नेट फ्लिक्स पर, पोर्चुगीज भाशा में, जिसकी हॉलिवूड पाट्शाला लग चुकी है, मेरे याने प्राची के साथ में, याने फिल्म का पूरा माजरा जानने के लिए सीधे सरल साफ शब्दों में, आप देखते रहिए What's Up, Bollywood पर ये वीडियो एंड तक. Emi Sita एक बहुत ही फेमस ब्रजीलियन रैपर, सिंगर, सॉंग राइटर, अक्टिविस्ट, MC हैं और इसके साथ ही उन्होंने अपने लाइफ का मिशन है बिल्कुल साफ तरीके से जान लिया है कि अपने काम के जरिये ब्रजील के कल्चर, हिस्ट्री, उनकी रूट्स जहां पर वो पले बढ़े हैं उसके बारे में सब को बताना और साथ ही साथ अपने जो देशवासी हैं, अपने लोग हैं सावपॉल के उनको भी जागरुक करना और दुनिया के सामने लेकर आना अब तक तो आप यही जानते थे कि ब्रजीलियन सौकर में सबसे अच्छे होते हैं, लेकिन आपको पता भी नहीं है कि इन्हों ने बहुत सी ऐसी चीजों की शुरुआत की है, जो शायद हम जानते भी न होंगे कॉफी से लेके सामबा तक और यहां तक की वाद्ययंत्र टैंबरीन तक, पता है वो कैसे बनाया जाता है मोटे से बटर कैन के ऊपर जो सिमेंट की बोरी होती है न, उसको लगाते हैं लेयर बाय लेयर और उसे वायर की मदद से सिल देते हैं फिर उसको वेट करते हैं, फिर हीट करते हैं, ताकि उसमें साउंड जो है वो अच्छा सा बन जाए काफी अलग चीज है, राइट? सामबा के बारे में क्या आप ये जानते हैं कि ब्रेजिलियन्स के आर्ट, कल्चर, खाने, पीने, फैशन, हिप हॉप, रैप, हर चीज में सामबा के रंग नजर आते हैं and here's some interesting information about Samba, 1997 में एक Sojourner Rover, एक तरीके की robotic vehicle है, जो जिसको मार्स में भेजा गया था और उसको जगाने के लिए एक सामबा गीत चुना कया था, जो कि मार्स में बचता था और उसको सुनने के बाद ये रोवर जाग जाता था How cool is that? जैसे कि आप समझ ही गए होंगे कि Emi Sita के बारे में ही महज ये डोकुमेंटरी नहीं है, बलकि Brazil के black culture और history के बारे में भी ये बहुत कुछ बताता है और Emi Sita एक celebrity होने के साथ साथ एक जरिया बने हुए हैं ताकि वो अपने देश, अपने ब्रजील के बेटे होने के नाते, अपने ब्रजील के बारे में पूरी दुनिया को बताए कि Brazil क्या चीज है अब उनके on stage, amazing Portuguese गानों के साथ साथ, off stage, backstage और इसके साथ ही rehearsal room और बहुत सारे ऐसे Brazilian musicians से मुलाकात इस documentary में आपकी आखे खोल देंगी Brazil के बारे में तो ये थी Brazilian Sao Paulo के बेटे, Emi Sida की कहानी, वैसे मैंने इनके YouTube channel को देखा है, इनके देरो followers हैं, आप भी जाएए देखिए और क्या music बनाते हैं Emi Sida एक और काबिलेत तारीफ बात ये है कि एक सिलेब होने के नाते, उन्होंने जो अपने country, अपने लोगों और अपने black culture को आगे बढ़ाना, उन्हें उजागर करना, अपने roots के साथ जमे रहने के साथ जो ये बीड़ा उठाया है, वो बहुत ही ज्यादा काबिलेत तारीफ ह और मेरे हिसाब से हर एक सिलेबरिटी को यहाँ एक नए एक चीज़ बिना किसी स्वार्थ के करनी ही चाहिए. Emi Sida, Amarello, It's All For Yesterday, Netflix पर स्ट्रीम होनी शुरू हो चुकी है, तो आप ये documentary देख सकते हैं, Portuguese में हैं, अंग्रेजी सब्टाइटल दिया हुआ है, लेकिन I hope इस documentary का पूरा माजरा आपको समझाने में ये वीडियो आपकी मदद कर गया होगा. वैसे अगर आप और भी ऐसी बहुत सारी अंग्रेजी documentaries वगेरा के बारे में जानना चाहते हैं, जो की रिलीज हो चुकी हैं, तो आप What's Up Bollywood पर Hollywood पार्चाला के पिछले वीडियो को जरूर देख सकते हैं. मैं याने के प्राची हाजिर होंगी एक और documentary, foreign language movie, अंग्रेजी film वगेरा वगेरा के पूरा कपूरा माजरा आपको समझाने के लिए Only on What's Up Bollywood. बाई!